चलिए बात करते हैं एक बार फिर से शर्लीन चोपडा और आदिल खान दुरानी के लेकर दरसल आदिल खान दुरानी और शर्लीन चोपडा इस वक्त सबसे ज़्यदा चर्चा में है वज़ा क्योंकि हाल ही में शर्लीन चोपडा की एक वीडियो शोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वाइरल हो गए और ये वीडियो किसी और के साथ नहीं बलकि आदिल खान दुरानी का साथ छोड़ दिया और वो राकि सावन का सपोर्ट करने लगी और एक बर फिर से सरलिंग चोप्रा को आदिल खान दुराने के साथ स्पाट किया गया जोहां पर दोनों एक दुस्य के साथ नजर आये और इतिफाक वाली बात तो ये थी चोकारे वाली बात तो ये थी कि शर जादा नजर आ रहा है आदिल शरलीन चोप्रा का दरसल डिनर डेट पर पहुंचे शरलीन और आदिल को लेकर अब शूशल मीडिया पर चर्चा हो रही है कि इस डिनर डेट पर आदिल और शरलीन रोमेंटिक होते हुए नजर आये जहां पर पैपराजी इसने भी कहा कि आदिल भी यहां पर रोमेंटिक होने की कोशिश करते हैं और साथ ही तब के सामने शरलीन चोप्रा को उनका एरिंग भी पहनाते हुए नजर आते हैं इस बीच आपको बताते चुले कि शरलीन और आदिल की इसी वाइरल वीडियो के बाग खबर शोशल मीडिया पर यह सामन हैं खबर यह है कि शरलीन चोप्रा को लेकर दावा किया गया इस रिपोर्ट में कि शरलीन चोप्रा अपनी शादी का कार्ड लेकर पहुंची है राखी सावन के पास और उन्हें इंविडेशन दे रही है कि राखी सावन आदिल और शरलीन चोप्रा की शादी में जरूर आ राखे सावंत ने जैसे ही ये शादी का कार्ड डेखा तो वो हग की बक्की रह गए और गुस्से से वो कार्ड शेरली चोपडा की मुझ पर मार दिया अब जब ये खबर हमारे सामने आई तो हमने भी लिया फैसला सच चान देगा कि क्या हुआ की ऐसा कुछ हुआ है शरली नोरादिल ने अभी तक अपने रिष्टे को रिवील नहीं किया और नाही किसी के सामने ओफीशी एकसेप्ट किया है अब बात करें शादी के कार्ड की तो ये खबर पूरी तरह से जूची है यहाँ पर ना तो शरली चुपर आपने शादी का कार्ड लेकर पहुची है और नाहीं राखी से कोई मुलाकात की है अब इंतजार तो बस ये है किस रोमेंटिक डिनर डेट को देखने के बाद क्या होगा राखी सामत का रियाक्शन आज के लिए सिर्फ इतना ही तब तक ले दीजिए साज़त शुक्रिया